सशिका स्टुडेंट्स बहुत बहुत स्वागते जी तवाड़ा एरुडेशन स्टाड़ी जी ओफीशिल चानल दे उपर जित्थे हैसी एनन दिन देविच मास्टर केडर दो हजार बाई जो पंजाबी दा इक्जाम आया हुया है उस देरी त्यारी कर रहे हैं और ऐस चैनल दे शाम अठ वजे दे सेशन दे विच तो अनू सारा दा सारा स्लेबस कवर करवाया जा रहे हैं मास्टर केडर दा अधुनिक काव तो उसी शुरू करके और कहानी कारां दे उपर आ चुके हैं और तो उनू पता चाली गया होना है कि जल्दी ही तो अड़ा एक्जाम कंडक्ट होन वाला है इसलिए तो उसी कोशिश करया करो कि डेली ही सेशन नू अटेंड करया करो ओके आज जो उसी कहानी कर करने ने ओ है गया जी सुजान सेंग जल्दी जल्दी फिर सेशन नू शेयर करो और सारे जल्दी जल्दी आ जाओ सो देट कि आपा सेशन नू शुरू कर पाईए जेडे स्टुडेंट्स फरस्टेम सेशन नू देख रहे है ओनना नो दस देया कि डेली शाम नू प्ले लिस्ट बनिया होई है तुसी उत्थो जाके कोई भी साइटकार नू कर पाऊगे और उस तो बाद अगर तो अनू किसे भी सेशन दी पीडिएफ चाही दिया है ता ता अनू जॉइन करना पहेगा टेली ग्राम दा चानल ता ओदे ली तिन लिंक तो अनू मिल जान द आ है ना और हुंता नू पहला ना जाधा जोशनल पढ़ना पहेगा सशिका राजविर जी पुनम जी अमन जी एंड रनवी जी ओके क्यों जोशनल पढ़ना पहने जी हुंता नू रातां दी नींद नहीं ओनी चाही दी बिकांस किसे भी चाहिं तो अडे पेपर दी जड़ बहुत जाधा अच्छी तना करना है ओके सशिका राजविंदर जी हां जी ता विदिन टू मिनेट यानि की एट फाइव ते असी सेशन नू स्टार्ट कर देना है ता जल्दी जल्दी सेशन नू शेयर कर लो सो दाट की फटाफट स्टार्ट कर पाईए है ना और कुछ एक स्टूडेंट्स कहरें कि उन्हा था टेलिग्रम जोइन नहीं हो रहा आइटा नो क्यों नहीं हो रहा ता कुछ स्टूडेंट जिनना नहीं पर जोइन किता होई ले टेस्ट और प्लीज कमेंट सेक्शन देविच जड़े जोईन नहीं हो रहा अगर तुसे लिंक शेयर करो तो शायद हो जाए है ना हाय मिनाक्षी जी सशिकार राजपाल जी तप लीज एक वरी ना ट्राइए करना अगर किसे भी हल्प हुं दिये तो जरूर कार देनी है चलो करिए फिर स्टार्ट सुजान सिंग कहानी कार दे तौर दे उपर पहला कोईशन तो अडे सामने आ रहे है सुजान सिंग ने किसे विचारतारा तो सेद लई सी अंसर करना है समाजवादी मार्क्सवादी दोन्हों या ना दे विच्छो कोई भी नहीं की उत्तर हुएगा जी ना दी विचारतारा दसनी है पहले प्रशंदा उत्तर कुलविंदर जी पेपर जल्दी ही हुन दे चैंसेज ने ठीक है सशेकाल मंगर जी और निम्रजी सशेकाल पहले दा उत्तर तुसी सी लगा रहे हो राइट बिल्कुल ठीक है स्माजवादी वी और माक्सवादी वी अज मैंना थोड़ा जा स्पीड स्लो रखन दी कोशिश करूंगी क्योंकि कई स्टुडेंट्स कह रहे हैं कि अगले क्वेशन ते जंप करना लूना नू पिछली समझ नहीं हो दी ठीक है ता जादा काली नहीं मचामांगी हुन वैसे भी हुनसा नू जादा सेजे सेजे करन दी जरूरत है राइट चलो हाँ बिल्कुल ठीक है ए परसिद कहानेकार होई ने स्माजवादी विचार तारा देता है तार्मी है गई सी उस दे नाल नाल एनना दियां रचनामा दे उपर यथार्थ वादा बहुत जादा परबाव हुन दा है ठीक है और एनना दियां कहानियां दे जिनने भी विशे हैगी है ओ जादा तर तो अनू समाजविक विशे मिलनगी लोकां दे दुख दर्द और पीड नू एनने तो डुंगाई दे नाल देख्या है और माक्समा दी विचारत आरा दा परबाव भी एनना दियां रचनामा दे विच देखनों मिल्दा है अगे सुजान सिंग दे अनुसार कला डैस दे ले हुन दी है तो अड़ा उत्तर भी आ रहे है यानि कि समाज दे ले हुन दी है बिल दा पर आप ऑन वुट कर दाँगे सुजान सिंग दे जड़े कहाणियां दे पातर हुन दे ने ओ तिन तरह दे पातर करे जा सक्दिया अबले पातर है ने रहाक जड़े की गरीब और शोशन दा, शिकार हुन दे ने गोड इवनिंग जगदीब जी मैं उस तो बाद देख्या नहीं सौरी मैं पहलना पहलना सार्या नू देख लिया सिखा नौके दूसरे तरह दे जड़े पातर ने ओ हुंदे है पूंजी पती सर्मायदार और जड़े शोशन कर दे है पहले नंबर ते जड़े शोशित हुंद 1909 हुया बिल्कुल ठीक है और एनना दा जनम हुंदाया डेरा बाबा नानक गुर्दास पूर्देविच ठीक है अगे तुसी दसने सुजान सिंग दा बचपन अपने नाना ते नानी देनाल कित्थे बीत्या देखो एक्चली ना गुड इवनिंग तरसेम जी गुड इवन नहीं सिगा ता उनना ने सुजान सिंग नुगोद लेल या ते फेर पूरा बचपन अपने नाना नानी देनाल ही रहे ने एते तो अड़कुल पुछया जारहा है कि नाना नानी देनाल केड़ी जगान दे उपर आना दा बचपन भीत्या कुछ C कह रहेंने कुछ D कह रहें जेडे भी आंसर C करेने कलकत्ता उनना दा उत्तर बिलकुल ठीक है एनना दे नाना जी बंगाल दे विच कलकत्ता दे विच एक बहती वड़े और अमीर ठेकेदार सिगे ठीक है और ओही एननना नू अकसर किताब मां पढ़न दे लेले आके दिया कर दे सिगे इससे करके पहितिक जड़ी समझ है या जड़ी चेटक है ओ लगनी शुरू होगी सी ठीक है अगे देखो पंजवा प्रशन सुजान सिंग ने किस कहानी विच बंगाली वातावरनु सिर्जा है देखो हुने बंगाल दे विच रेंदे रहा है कलकत्ता विच रेंदे रहा है तो कहानिय दे विच बंगाल दा पर बावता मिले गाई राइट बिलकुल पंजवे दा उत्तर जिन्ना ने भी सी किता बिलकुल सही है आत्मा दे शांती और डेड़ आदमी दोनों ही कहानिया दे विच पंगाली वातावरनु एननने सिर्जा है ठीक है देखो पहलना ता जदो तक एन जिन्दा रहैं आना दी जिंदकी बहुत वदिया सीगी परना की हों दया अचानक बेवक्त आना धी नाना जी मोथ हो जाल्दियां फिर आना दी नानी जी भौत मुशक्कत देमाले ननी ग्यानी औरonnaise करवांदीने तो सुजान सिंग ने खाल्सा कालज विक्पड़ दियां क वाला वाज्जा यह बिलकुछ सही है एनना ने देखो सारी दी सारी पड़ाई पहला जड़ी प्राइमरी है उनने बाल मुकुंद खत्री मिडल स्कूल तो किती और बी एननने अमरे सर्दे खाल सा कालज तो किती है और ओधो ही पड़्द्या होया एननने एवला लेक लिख्य सिटाए सी अग्ये चलांगे सत्वा प्रशन सुजान सिंग ने पंजाबी दा ज्ञान आते पंज ग्रंथी पाठ किस तो सिखेया जी सत्मे दा उत्तर करना है जी ज्यान ने ने कॉर्रस्पॉंडेंस किती सी ठीक है उस्त बाद में वी किती है हुन पंज ग्रंथी और पंज करम सिंग एन्ना दोना दा ही एन्ना देपर प्रवावण दाया दोना तो इपंजाबी सिखेने ते उस तो बाद फेरे हैं पंज ग्रंथी दा पाठ करना शुरू कर देंदे है ठीक है अगे देख देया अठ्मा प्रशन सुजान सिंग दे कहानी रब्दी मोत अते सिट्टा अला दे विच किस विशे नू छुहे आ गया है हां जी एन्ना दोना कहानिया दे विच मेन केडा विशा छुया गया है उस ता उत्तर करने ठीक है जी हां जी उत्तर करो जगदीब जी पेपर दे चैंसेज बहुत जल्दी है गेने और कोशेश रहेगी कि मेरी मैं जल्दी तो जल्दी तो अड़ा स्लेबर्स कवर करवा सका हाँ जी अठमे दा उत्तर तुसी कर रहे हो D और C जिना ने D उत्तर किता है मजदूरा और किसाना दा शोशन उनना दा उत्तर बिल्कुल सही है अगे देखांगे सुजान सिंग दे किस दे नाल नेडले सबंद रहे एनना चारां दे विच्चों कोन है गया है उनना दा उत्तर करना है ठीक है देखो सुजान सिंग ना पहलना कलकत्ते दे DAV स्कूल दे विच भी परती होए सी पर उत्ते क्योंकि पंजाब भी दा कोई विद्यार थी ही नहीं है गसी इसलिए अनना नो कलकत्ते दे मचुआ बजार स्कूल दे विच दाखला दवा दिता गया ते उत्ते अंग्रेजी और हिंदी साहित दे विच अनना दे रूची पहला नालों जादा वद गी सी ठीक है हाँ जी नोमेदा उत्तर करो फिर की दे नाल एनना दे बोट निडले सबंद रहेने नोमेदा उत्तर बलवन्त अच्छा बावा बलवन्त बिल्कुल ए उत्तर ठीक है बावा बलवन्त अग्ये चलांगे दस्वे प्रशन दिलई सुजान सिंग ने सेवा मुक्तितों बाद कित्थे लड़कियां दे कालज दी स्थापना किती देखो एड़े विछ उनना दा की है जदो हे स्कूल वगेर आना ने खतम कर लिया है ना उस तो बाद उनक्यों कि कल्ले नानी जेना पाड़ रहे सी ता छोटी उम्रे आना दा व्याह करता फिर आना ने बहुत सारी नोक्रियां कितिया ने ठीक है नोक्रियां कर दे अननों यह एहसास हो लगया सिखा कि मजदूरी करना नोक्री करना किन्ना ओक है किन्ना शोशन दस अनुशिकार होना पैंद है ठीक है ता एवल यह कहानिया एद्दा ही फिर आनने मजदूरां दे शोशन दे उपर करनिया श अपक लागे फिर पूरा विश्व साहीत नहीं बहुत जादा पड़ेया और जदो तक एहे में कती है नहीं तद तक एहेड मास्टर बनगे सी ठीक है ते फिर कॉलेज दे विचे हे लेक्षरार लगे फिर प्रिंसिपल बने देखो छोटे अध्य अपक तो लेके प्रिंसिपल तक दा सफरेन नहीं तैय किता है ओके ते फिर गुर्णानक कालेज गुर्दास पूर्तों हे प्रिंसिपल वजो सेवा मुक्त हो एसी ठीके जी अग्गे चलांगे ग्यार्वे प्रशन दिली सुजान सिंग ने हेठा विच्चो किस वजो सेवा निबाई जी ग्यार्वे दा सेखक असोसियेशन और पंजाबी साहित अकादमी लुद्याना एना सार्यां देविची एनाने सेवा मानी बाईयाने ठीके जी अग्ये चलांगे बारवे प्रशन दिलाई सुजान सिंग ने किनना कथामा नू अपने टांग देविच कहन दी कोशिश किती कृशन जी दिया सिख गुरु सहिबान दिया बुद्ध तरंदिया कथामा या जैन तरंदिया हां जी बिलकुल सागर जी डेली क्लास हुन दिया है आठ वजे ते पुराने लेक्चर तुसी प्लेलिस्ट देविच जाके देख सक दियो सारे ही लेक्चर तो नू मिल जानगे ओके जी हां जी बार्वें देले ही उत्तर आएगा हुन तो अड़ा कि किन्या कथामा नू एनना ने आपनी पाशा देविच आपने टांग विच करन दी कोशिश किती है ओके एन देविच आंसर तुसी बी वी किता है सी वी और डी वी जिन्ना ने उत्तर बी किता सिख गुरु सहे बाना द देखा है ओकिस मैगजिन देविच छप दिया है तब प्लीज एननों अपने माइंड देविच भी छाप लाए ना लिखारी नाम दी जड़ी मैगजीन है उस देविच इसनों छापया गया सी ओके जी प्लीज याद रखना ओके अगे चल देयां जी चोद्वा प्रशन दे 1980 या फेर 1985 प्रशन नंबर 14 देली उत्तर करने है और जड़ी मैटनों पिछले प्रशन देविच लिखारी मैगजिन दसी है ओके और एदे विच ससा ससा अमोल वल्लों इसनों छापया गया सी बिल्कुल सही है शाबाश राजपाल जी और सुमन जी ग्रेट वन हाँ जी चोदमें देली हुन तुसी उत्तर करो खुंबादा शिकार दे लई तुसी उत्तर कर रहे हो बीवी और सीवी है ना पर नहीं बिल्कुल एंदा उत्तर है 1971 ठीक है एंदा देना दो लेक संग रह गया है जिनना दे सानू साल पता होने चाहिए देने पहला है सबने जम्मू जी तुसी बढ़े रहा एह उहां श्यंगार दे साल ठीक है जम्मू जी तुसी बढ़े रहा पंजाब जी तुसी बढ़े रहा बंगाल जी तुसी बढ़ेuenciaय odorह है आपँ उने बौलया है वेरी गुड बिल्कुल ए है गया एक्वेशन मतलब जम्मु जी तुसी बढ़े रा अग्गे चलांगे क्वेशन नंबर सोला दि लई सुजान सिंग दी कहानी रचना नू किन्ने पडामा देविच वंडिया जा सक्दा है दो तिन चार या फिर पंज जी जी की उत्तर होएगा जी सोल में दे लई किन्ने पडामा देविच आना दी कहानी रचना नू बंडिया जान्द है येस दो तिन चार या फिर पंज जिन्ना ने विच आना दा उत्तर तिन करना शुरू कितना है बिल्कुल ठीक है तिन पड़ा केड़ए केड़े जे रहा पहला पड़ाया उष दे लिच आना दा कहानी संग्रια आ दे दुख सुख्छ ठीक है दुज्या या है ऐना दा पड़ा है वेना दे दुज्या कहानी संग्राय अदे नाल ही शुरू हो जान्द है ।िक है दुझा है गया दुख सुख तो पिछों ठीक है एधना करके एना दे तिन पड़ा मनने जान दे है अग्गे चलांगे स्तार में प्रशन दे लई रास लिला कहानी नू सुजान सिंग ने किस परबाव दे हेट लिखे है हाँ जी जी रूसो दे परबाव हेट टॉल्स्टोए फ्राइड या फे सारे स्तार में दा तुसी बी और सी दो उत्तर दिते ने जिनना ने भी सी उत्तर दिता फ्राइड दा परबाव उनना दा अंसर बिलकुल सही है रास लिला दे लिए ठीक है जी औके अग्य चलांगे सुझान सिंहर ने किस कहानी दे वाइच फैंटसी यानि की काल्पनिक अंश नु पेशक्ता है fantasy हुंदा किया है यह ता तो अनु समझ आगी कि कल्पना हुंदा है पर देखो कल्पना एक चंगी भी हुंदी है गुडी-गुडी और एक बुरी भी हुंदी है जिस देविच असी डर भी जान दियां ते जडिए fantasy है न ए रहा हुंदी है चंगी कल्पना मतलब जिस दिन जो ते जिन्नी देर आसी उस फैंटसी टाइम देविच रहें उस टाइम बड़ा मजा आंद है ठीक है असी अपने अपनों सेटिस्फाइ कर दिया दैट इस गोल फैंटसी ओके ता इस ता उत्तर जिन्ना ने वी कलम जाग पई किताया उस ता उत्तर बिल्कुल सही है अगे चल द अगे उन्निमा प्रशन देखो सुजान सिंग दा पहला कहानी संग्रें केडा है हांजी जी उत्तर करों पहला कहानी संग्रें दुख सुख दुख सुख तो पिछो सब रंग या फिर नर्कान दे देवते अगर तुसी सारा त्यान ना सुने आए तो आनू ड़िनेटली उन ओके जिन्ना ने भी उन्नी दा उत्तर एक इताया दुख सुख उन्ना दा आंसर बिलकुल ठीक है अग्ये चल देया वीवे प्रशन दिली सुजान सिंग दी केडी रचना गुरु साहिबाना दे जीवन दियुपर अधारित है हां जी जी आंसर करो गुरु साहिबाना दे अगला प्रशन जो की बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट है सुजान सिंग दी केडी किताब समुचिया कहानिया दा संग्रया है हुने थे समुचिया कहानिया दी गल हो रही है हां जी मनुखते पशु सारे पत्ते अमर गुरु रिश्मा दुख सुख जी बिलकुल नाम तो ही बिलकुल क्लेर हो रहा है येस राजपाल जी बिलकुल शिरीगुरु अमर दास जी ना रिलेटिड है इक में प्रशन दे हां जी जी question number 21 दे लिए तुसी उत्तर करना शुरू किता A वी और B वी सश्रीकाल हर्मंदर जी ओके जिन्ना ने भी आंसर सारी एथे मैं गल्त आंसर कर दीता है सारे पत्ते आऊगा जिन्ना ने उत्तर B किता है उन्ना दा आंसर ठीक है ओके सारे पत्ते एनना दिया समुच्या कहानिया दा संग रहा है जो की 1992 दे विच ओंद है ठीक है अगे देख दिया बाईवा प्रशन सुजान सिंग दा चोण में आ कहानिया दा संग रहा है पहलां सी किता सारे पत्ते सारे मतलम समुच्ये टा हो गया समुच्या कहानिया कहानिया दा संग रहाrang хотя है ठीक है लाली ते हरी लिम्टियां दी माला पत्तन दे सरां या फियर सत्त सुना देणा 30 question ने सागर जी, 3 question, 3 बाईवे लई तो अड़ा उत्तर आरे आया भी, है न, नहीं, एस सारे होनगी, ठीक है? एन दिया चोण मिया कहानिया लाली ते हर्याली भी है, मोतिया दी माला भी है, पत्तन ते सरां भी है और सात सुरां भी है, ठीक है जी, सारे आनगी अगे देखो, तेमा प्रशन, सुजान सिंग ने किस कहानी दे विच तार्मिक जनून नू पेश किता है? जी, गव माता, मुगल खालसा, मनुखते पशू, या फिर पो फुट पई? जी, हुन आते तुसी तार्मिक जनून दे बारे विच दसने किस ते विच शामिल किता गया है? हाँ जी, तेमे देली तो अड़ा उत्तर आएगा हुन, तुसी उत्तर कर रहे हो सी, है ना, यानि कि मनुखते पशू, बिल्कुल सही उत्तर है, ओके, तर तक मैं तानू बाक् इंग्लिश किंग्डम सी, अंग्रेज सरकार सी, उनना ने पागल बनाया, और ऐसे करके ही वंड होई है, जे आसी एक मुठ हुन दे, ता साड़ी वंड कदी भी नई सी होणी, ए हो गया गउ माता दे बारे विच ठीक है? मुगल खालसा दे विच एनना ने मनुख दे चरित सुजान सिंग ने किस कहानी विच औरत प्रती हम दर्दी नो ब्यान किता है? हाँ जी जी, की अंसर होएगा? चोविवे प्रशन दिली उत्तर करना है, तुसी अंसर कर रहे हो D, हैना सारे बिलकुल सही उत्तर है, उत्तर वैसे पहल नहीं आ गया सी, बटाई नो तो अनो ओं इना ने बूलेया कि जेता गरीब वरग दी लुट होरी है मैं मंदा की होरी है, बट उस्ते नालनाल ओरत दी लुट ओदे तो वी जाधा हो रही है, इसे करके एना दिया कहानियां विच सानू औरत दे प्रती हम दर्दी बहुँआः दिखाई दिन दिया है, ठीक है, और न केंदे है कि मर्द कमांद है औरत कमांदी नहीं है इस करके मर्द जिनने वी तसी हे दिन दे औरत उन्हों चुप चाप बरदाश कर लेंदी है अगे पच्चिमा सुजान सिंग नू किस कहानी संग्रैन दे लई साहित अकादमी अवार्ड मिल्या ते अवार्ड जसी कदीवी नी पुल्डे हुन्दे है न पच्चिमे दे लई तुसी उत्तर कर रहे हो ए शहर ते गरां बिलकुल सही उत्तर है ठीक है ऐसे लिए अन्ना संमानित किता एननू काफी सारे अवार्ड मिलेने ठीक है जिस तरह डॉक्तर अवतार सिंग अवार्ड एनननू सवाल जवाब पुस्तक देले मिल्या सी ता एथे तो अडिकुल पुच्चे गया है पाशा विबाग ने जो संमानित किता है ओ केडी किताब है जिस दे लिए अगे देखो सुजान सिंग्धी उस कहानी दा नाम जिसनू फिल्माया गया है कुलफी बागा दा राखा दोनों या फिर वड़े कियां वड़े आईयां जी की उत्तर होएगा कुलफी और बागादा राखा एनना दोना नों ही फिल्माया गया है ठीक है प्लीज ए तुसी याद रखना अगे चल देखा सुजान सिंग ने शिरी गुरु नानक देव जी देव पर अदारित केड़ी किताब लिखी है अगर तुसी नाम ते आनल पड़ोगे ता अंसर ता 110 परसंट तो अड़ा ठीक होन वाला है वड़े किया वड़े आईया अमर गुरु रिश्मा कलगी दिया अणिया या फिरे सारे जी आंसर करो शिरी गुरु नानक देव जी देव पर अदारित इकतासी पहले हैं किती सी ता उसने तो तुसी आदे विचो वैसे ही डिसकार्ड कर दे गोए अठाईवे दे लही तो अड़ा उत्तर आ रहे हैं ए और सी वी ठीक है जिन्ना ने ए उत्तर किताब बिल्कुल ठीक है देखो बाकी दोनों रचनावा में देख लो एक्चली एनन ने तेन किताब मां टोटल लिखिया ने गुरु साहिबान ना दे जीवन दे उपर पहले गुरु साहिबान शिरी गुरु नानक देव जी दे उपर लिखिया वड्डे किया वड्याईया कितना याद रखोगे शिरी गुरु नानक देव जी पहले गुरु साहिबान सी यानि कि सारे गुरु साहिबाना तो वड्डे ता इस तरह वड्डे किया वड्याईया श्री गुरु अमर दाजी ते दारित अमर्गुरु रिश्मा और उस्तों बाद गुरु गोबिं सिंह घोंग संग्रया, मुख बंध लिख्या, रहा वैं, . पर एह है जे मैं मर गया ठीक है जी एना गुर्दास राम आलम दा पलेठा काव संग रहा है जे मैं मर गया और उसना मुख बंद एना ने लिख्या सीगा सुजान सिंग ने ठीक है प्लीज ए तुसी याद रखना अगे चलांगे सुजान सिंग दी तुलना किस विदेशी कवी देनाल किती जान्दी है तॉल्स्टोय, चैकोव, स्कोट या फिर एनना सार्यां देनाल ही प्रशन नंबर ती देले उत्तर करने है हां जी बिल्कुल जिन्ना ने भी उत्तर किता सी यानि किस कोट उनना दा अंसर सही है अगे चल दिया इकत्ती में प्रशन देले शायद दो इस्तरी दी व्यथा दोनो सर्माएदारी हां जी इकत्ती में देली दसना तुसी लोकन मीटी दे बारे दे विच ठीके जी हां जी और एदे विच मैं तुन्हों दस दिया कि जड़े अंदा नायक हुंदा है वो समाज दिया वदीकियां करके सारी उमर बस गड़ियां देव सर्माएदारी ठीक है सर्माएदारी वाले समाज दैना ने चरितर पेश किता है ओके अगर तो अटकुल मैक्जिमम पुछा जाए ठीक है अग्गे चलांगे रादा किस कहानी दी नायका है पुलेखा रासलीला प्रोणा या फेर पच्छान एनना दे विचों रादा दसनी ह किस दी नायका है है ना और ये में दसन्या कि जेडी वी कहानी है उस दे विच की हुन दाया कि एनना जो व्याया एक बुड़े नाल कर दीता जन दाया और उननों फिर अपनी आत्मा दी त्रिप्ती नी मिल दी किते वी तप एरो ना इक आठ साल दी मुंडे दे विचों ओके येस एथों दी ही समझ आ जाने चाहिदी है रास लीला है बिलकुल ठीक है और ये विच इस दी मनों व्याथा नू पेश किता गया है ओके अगे चल देया हाँ इस दे नाल नाल अन जोड व्यादी समस्या व्याएगी है ना क्योंकि बुड़े नाल उन्दा व्या हुन कुलफी कहानी दे बारे विच दसना है की होएगा जी प्रशर नंबर तेती देलई उत्तर करो की होएगा वेरी गुड जिन्ना ने मी सी उत्तर किता है एक्चली एदे विच जड़ा पिता है बहत ही जादा गरीब हुन दै और वो दे कुलो दो पैसे भी नहीं हुन दे कि आ है ना ते फिर एंड दे विच जड़ा ओ गरीब हुन दा या मुंडा ओ शाहां दे अमीर मुंडे नू कुटके उन्दी कुलफी खोल लेंदा है है ना थैंक्यू राजबी जी ता इस तरह फिर एक की दिखा रहाया लेख के दे विच एंड दे विच ने ओ विचार पेश कि है कि हुन गरीबानों तुसी बहुत शोषित कर लिया हुन एह होर बरदाश नहीं करनगे और हुन एह क्रांती लेके ओनगे ठीक है ओके चलांगे चोंतिवा प्रशन बागांदा राखादा पातर कौन है बारू दिपू कर्मा या फेर सर्वन जी जिन्ना ने वी उत्तर कित बारू भीलकुल ठीक है एकचली बहुत जादा गरीब हुन दा ठीक है और ऊदे को लो मतलब काम करना हुन एक दिन बहुत बिमार हो जान्दा है पर जड़ा सेठ है उँकरना है फेर भी काम पता है नू करना यह पहुँ है ति वचारे दी ओधे नाल मोत ही हो जान्दी है प 25 प्रशन गव माता विच किस समस्या दा चित्रन किता गया है। तो अड़ा उत्तर आर्यावै डी यानि की अनजोड व्यादी समस्या बिलकुल सही है। किन्ने प्रशन पाएने मैं। ए मैंनू मी नहीं पता। चलो चल दे जाओ। सुजान सिंग्दी मनुख ते पशु एक किस तरा दी कहानी है। इतिहासिक, सर्माएदारी, समाजिक या फिर मनोविज्ञानिक। मनुख ते पशु मम्मे तो शुरू हो रहा है त्यान समझ के फिर दास्दो की होएगा। एंदे नाली रिलेट करना है, मम्मे नू मम्मे ते नाल जोडना छत्ती में प्रशन दे लई। ठीक है। जी, की उत्तर होना चाहिद है। वेरी गुड। सही, जिन्ना ने भी मनोविज्ञानिक उत्तर किता, वो बिल्कुश सही ने। आगे चलांगे, I think 40 प्रशन होने चाहिदेने अज। सैंतिमा है, सुजान सिंग ने किस कहानी विच वेस्वादा उदार करन दे लई। एक निवेकला टंग पेश किता है। मैंनों यह नहीं होनदा कि प्रशन जादा या काटा है, पर मैंनों यह होनदा है कि कुछ रह ना जाए। है ना, वो जादा इंपोर्टेंट है। चलो, उत्तर करो फिर वेस्वादे उदार दे लई। नवेकला एनने रा केड़ी कहानी दे विच पेश किता है। प्रशन नंबर सैंती दे लई। नेड़े नेड़े, डेड़ आदमी, पर्दा या फिर सवाल की उत्तर होईगा जी। ओके। सैंती में दे लई। जिन्ना ने भी उत्तर किता। ए गलत। सैंती लिए मिक्स उत्तर आ रहे है। बीवी और एवी। एंदे विच है डेड़ आदमी दे लई। ठीके जी। निवेकला जड़ा है वो डेड़ आदमी दे विच दिखाया गया है। मैंनों पता है परदा नाम तो लग रहा होना है हाना थोड़ा जैदा कन्फ्यूजन हो जान दी है। पर ए डेड़ आदमी होएगा एदे विच वेस्वा नों क्या गया या क्यों अपने हकाने लिए संगर्ष करे। ए बहुत जादा जरूरी है अधर्वाइज ओंदा उदा नहीं हो सक्दा ठीक है अठतिवा प्रशन कलम जाग पई किस तरह दी कहानी है काल्पनिक सोहजवादी सची कटना ते अधारित या फिर औरत दी दशाद उपर अधारित जी वेरी गुड अठति लई जिना ने ए उत्तर किता है काल्पनिक उन्ना दा उत्तर बिलकुल सही है ओके ता आज सड़े सेशन ने वीच टोटल सीगे अठति प्रशन राइट जेड़े कि असी हुन कारले नहीं खतम और मैंनू पूरी उमीद है कि तो अनू आज ता सेशन चंगा लगया होना है ते कुछ ना कुछ तुसी जरूर नमा सिख्या हुएगा अगर स्टूडेंट्स तुसी चांदे हो कि पेपर तो पहला पहला सिलीबस थियरी देनाल पूरा करना है ता तुसी पेड बैच नू जोइन कर सकते हो जित्थे डेली तो अनू पांज लेक्चर भी दिते जा सकतेने तो आटे उपर डिपेंड करेगा ठीक है और उस ती फी तू अभरी बड़ी गूद नहींच टेक कियर थांक यू जी ननुवी सेशन अच्छा लग्या थांक यू सो मच